Hello everyone, my name is Hemant Tumre, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Magnet Brains पे, जो प्रोवाइड करता है quality education full course content के साथ। जी हां, फुल कोर्स कंटेंट के साथ। ऐसा नहीं सर दो तीन चैप्टर और उसके बाद छोड़ देंगे, पूरा मिलेगा सर सब कुछ। सर एक जबरदस्त लेक्चर कल खत्म किया था, जी बिल्कुल। क्या हुआ था? वर्क डन हुआ था। क्या हुआ था? वर्क डन हुआ था। क्या हुआ था अपना? वर्क डन हुआ था। जी हां, किसमें हुआ था सर? सर डिफरेंट प्रोसेसेस में देख रहे थे। आज क्या लेके आए हो? मैंने कहा देखो ना, work done during reversible isothermal expansion. Sir काम का है सर, बिल्कुल काम का है और पढ़ना पड़ेगा। आता है क्वेश्चन, बिल्कुल आता है। क्या करेंगे? अरे सर कर लेंगे, बिल्कुल कर लेंगे। अच्छा वैसे मैंने कल आपके कमेंट देखे थे, मजा आ रहा था मेरे को देख के कि कल का लेक्चर बढ़िया था, लेकिन एक बार कल के लेक्चर के लिए आज ही कमेंट सेक्शन में हो जाए एक बार चमका, चमका के नहीं चमका? जी बिल्कुल। तो चालू करते हैं सर, आज बहुत बढ़िया टॉपिक है, work done during reversible isothermal expansion. ठीक है, करें करें। अरे टेंशन मतलब मेरे साथ होना बाबू मुशाय, टेंशन नहीं लेना है, बस आ जाना है, मजा आएगा। चलिए देखते हैं, देखते हैं, देखते हैं। <coughs> चलो थोड़ा पीछे चलते हैं, अभी उसको भूल जाते हैं कौन है क्या है, जिंदगी से इतना ज्यादा नहीं। सबसे पहले अरे यार ये डोम्स वोम्स की पेंसिल लेके चलो। चलो सबसे पहले आइसोकोरिक प्रोसेस पढ़ाया था कि नहीं पढ़ाया था? हाँ सर पढ़ाया था आपने, आइसोकोरिक प्रोसेस पढ़ाया था। इसमें एक चीज हुई थी सर, वॉल्यूम कांस्टेंट। क्या था? Volume constant. हमने कहा अच्छी बात है सर, अगर वॉल्यूम कांस्टेंट था तो और कुछ बताओगे? मैंने कहा अब भी बताएगा, सब बताएगा सर। अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है तो पक्की बात है ये जीरो होगा। हाँ सर जीरो होगा, और जीरो होगा तो सर वर्क का फॉर्मूला क्या पढ़ाए थे आप? Minus P external into delta V, और डेल्टा we zero हो गया तो वर्क डन भी क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। तो सर, सर जी आइसोकोरिक प्रोसेस में आपका वर्क डन क्या होता है? जीरो। आइसोकोरिक प्रोसेस में आपका वर्क डन क्या होता है? जीरो। क्या होता है सर जी? जीरो। हाँ सर ये तो आपने थोड़ा बहुत हमें उस दिन भी पढ़ा दिया था, कुछ नया बताओ। मैंने कहा बता रहे हैं, बता रहे हैं, थोड़ा सुनो तो आ जाओ। <coughs> आइसोबैरिक प्रोसेस, क्या सर? आइसोबैरिक प्रोसेस ये क्या है सर? सर ये क्या है सर? इसमें कुछ नहीं होता, प्रेशर कांस्टेंट होता है।
पढ़ाया था ना, आइसो मतलब सेम, बार किसकी यूनिट होती है? प्रेशर की, तो प्रेशर रिमेन्स कांस्टेंट। मतलब आगे बढ़ेंगे तो वर्क डन क्या होता है? Minus P external into delta V, और पी कांस्टेंट है तो पी की वैल्यू रहेगी। तो सर इसी चीज से अपन वर्क डन निकालते हैं किसमें? आइसोबैरिक प्रोसेस में। किसमें सर? आइसोबैरिक प्रोसेस में। कोई दिक्कत? आइसोकोरिक में तो अपना वर्क डन क्या हो जाता है? जीरो जीरो सर जी, हीरो हीरो। और आइसोबैरिक में क्या हो जाता है sir ji? W equals to minus P external into delta V, delta V. तो ये दो प्रोसेस थी, इनके बारे में थोड़ा सा आपको मैं पहले भी बता चुका था <coughs> दोनों के बारे में, लेकिन आज देखना है सर जी आइसोथर्मल प्रोसेस। क्या देखना है? Isothermal process. बढ़िया है सर, मजा आएगा, टेंशन की बात नहीं है। क्या बोला? मजा आएगा, टेंशन की बात नहीं है। एक बार इतना लिखो, फिर अपन आगे की तरफ चलते हैं। जल्दी इतना लिखोगे, जल्दी इतना नोट डाउन करिए, जल्दी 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 इतना नोट डाउन करेंगे अपन। चलो चलो, हाँ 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 हो गया। चलिए अब देखते हैं सर जी पीछे क्या है। सर पीछे है work done during reversible isothermal expansion. क्या लिखा है? Work done during reversible isothermal expansion. तो अब ये देखना है, देखो सर मैं पूरा फॉर्मूला बताऊंगा, टेंशन मत लो। Work done during reversible reversible isothermal process, इस पे अपन को आज बात करनी है। सर मजा आएगा, मैंने क्या बोला? मजा आएगा, मजा आएगा, टेंशन की कोई बात नहीं है, ठीक है, बहुत मजा आने वाला है, ठीक है। सर इनने एक फॉर्मूला दिया हुआ है सर, ये निकाल के दिया, खतरनाक दिख रहा है सर, बहुत डर सा लग रहा है। मैंने कहा अरे डरने की बात नहीं है, मैं हूं ना, टेंशन मत लो, बस चीजों को समझो, चीजों को समझो। अगर चीजों को बढ़िया तरीके से समझोगे कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये देखो, ये एक बीकर है, इस बीकर में मान लो ये एक पिस्टन है, ठीक है, नीचे गैस है, ये गैस है इसमें, ठीक है। अब क्या हो रहा होगा, गैस क्या कर रही है, नीचे से एक प्रेशर एक्सर्ट कर रही होगी ऊपर की तरफ। क्या एक्सर्ट कर रही होगी, प्रेशर। ये कौन लगा रही है, गैस लगा रही है, इसको पी मान लेते हैं। एक प्रेशर एक्सर्ट हो रहा है किसके ऊपर, पिस्टन के ऊपर कि चल भाई चल ऊपर चल। लेकिन इतने में ही ऊपर से भी एक प्रेशर आ रहा है जिसको अपन कहेंगे पी एक्सटर्नल। क्या सर, पी एक्सटर्नल। मैंने ऊपर से दा के रखा है, ऊपर नहीं आने का, और ये प्रेशर गैस लगा रही है और ये प्रेशर क्या है सर, एक्सटर्नल प्रेशर है। हमने कहा ठीक है सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बात समझ रहे हैं ना। मतलब ये पिस्टन था, नीचे गैस थी, गैस बोली मेरे को दूर दूर जाना है, मेरे पार्टिकल को, उनको क्या अपने अपने पार्टिकल से बहुत ज्यादा चिढ़ हो रही है, कह रहे हैं हम दूर जाएंगे दूर जाएंगे, तो अब वो दूर भागेंगे तो पिस्टन कहां जाएगा, ऊपर जाएगा। तो अब ऊपर जाने के लिए एक प्रेशर लगेगा, वो कौन लगा रहा है, P is a pressure of P pressure exerted by the gas, ठीक है। फिर क्या हुआ, मैंने कहा ये पिस्टन ऊपर नहीं आना, मैंने भी एक प्रेशर लगा दिया, वो क्या है, पी एक्सटर्नल। तो ये क्या हो जाएगा, External pressure applied applied on the piston, applied on the piston. हमने कहा अच्छी बात है, थोड़ा सा भाई साहब को ऐसा ले लो, चलो पहले इतना लिखो, जल्दी इतना लिखो, मेरे साथ ड्राइव करते हुए चलेंगे, ये नहीं कि छोड़ना है भैया, छोड़ना बिल्कुल नहीं है, ड्राइव मेरे साथ करते हुए चलने वाले आप लोग। चलो जल्दी हुआ। अब क्या हुआ कि सर दोनों प्रेशर कैसे बराबर है, पिस्टन ना तो ऊपर जा रहा है ना नीचे जा रहा है, तो क्या हुआ सर जी, तो तो पी एक्सटर्नल किसके बराबर हो जाएगा, पी गैस। एक्सटर्नल प्रेशर किसके बराबर हो गया, प्रेशर ऑफ गैस। और अगर ये दोनों बराबर हो गए तो आपका पिस्टन कहीं मूव नहीं करेगा, ना पिस्टन ऊपर जाएगा ना पिस्टन नीचे जाएगा। तो सर ये आ जाएंगे, ये लोग आ जाएंगे थर्मल इक्विलिब्रियम में। क्या हो जाएगा, थर्मल इक्विलिब्रियम में। ये लोग काय में आ गए सर, थर्मल इक्विलिब्रियम में। यही वो चाहता था, हर सिस्टम अपने आप को इक्विलिब्रियम में करना चाहता है और सिस्टम ने ये अटेंड कर लिया। सिस्टम ने कहा हम तो फाइनली सेट हो गए, हम लोग किस में आ गए, थर्मल इक्विलिब्रियम में। किस में आ गए, थर्मल इक्विलिब्रियम में। हमने कहा बहुत शानदार, हमने कहा बहुत शानदार, हमने कहा बहुत शानदार, हाँ हमने कहा बहुत शानदार। देखिए जरा यहां तक बात समझ में आई कि नहीं। ये था केस वन, ये था केस वन, ये क्या था? केस वन। अब बात को जरा समझो, अब लेते हैं केस टू। क्या लेते हैं? केस टू, ठीक है। वैसे आप कहोगे सर केस वन उधर रखा है, केस टू उधर रखा है, इसको इस साइड करो ना। मैंने कहा चलो कर लेते हैं, मैंने कहा इसको भी कर लेते हैं। लो भाई आपकी मर्जी भी जरूरी है। चलो पहले इसको ले जाएं फिर यहां सेट कर देंगे। चलो ये हो गया केस वन, ठीक है। अब तो बढ़िया है, ठीक है सर। सर अब ठीक है ना यार, अब अच्छा लग रहा है अब थोड़ा। मैंने कहा ठीक है भाई, ओके ओके ओके। चलो केस टू। अब केस टू में क्या है सर? सर ले आओ, फिर से बनाएंगे अपन यही बीकर। आ जाओ बेटा, ध्यान से देखना, पूरा डेरिवेशन करवा रहा हूं। वैसे वो डेरिवेशन काम का नहीं होता, लेकिन आपके स्कूल पॉइंट ऑफ व्यू से काम का। अगर पूछ लिया तो क्या करोगे? पूछ लिया तो क्या करोगे भाई? कुछ नहीं, सॉल्व करेंगे। ये देखो, ये वो प्रेशर, अब अंदर कौन होगा? गैस। ये ठीक है, ये है अपनी गैस। हमने कहा अच्छी बात है, अगर गैस है तो भैया गैस एक प्रेशर लगा रही होगी, गैस एक प्रेशर लगा रही होगी। आ, ये लो, ये इससे लगाएंगे, क्या कहेंगे इसको? Pressure of gas. अब एक प्रेशर ऊपर से भी आ रहा होगा, उसको क्या कहेंगे? P external. क्या कहेंगे? P external, जो बात यहां कही थी। लेकिन लेकिन सर जी, सर जी, मैंने कहा क्या सर, हमें पढ़ना है एक्सपेंशन। तो भैया अब होने वाला है एक्सपेंशन। एक्सपेंशन का मतलब होता है गैस अपनी जगह बढ़ाएगी, गैस एक्सपैंड होगी, और अगर गैस एक्सपैंड होगी तो पिस्टन ऊपर जाएगा, और गैस जब एक्सपैंड होगी जब पी गैस कैसा हो, ज्यादा हो, मतलब pressure of gas, pressure of gas ज्यादा हो, किससे ज्यादा हो? प्रेशर ऑफ, सॉरी, किससे ज्यादा हो? एक्सटर्नल प्रेशर से। किससे सर? एक्सटर्नल प्रेशर से, तभी काम हो पाएगा। किससे ज्यादा हो? एक्सटर्नल प्रेशर से, तभी काम हो पाएगा। प्रेशर ऑफ गैस पीजी किससे ज्यादा हो sir? P external, P external, तभी ही काम हो पाएगा, नहीं तो काम नहीं हो पाएगा। हाँ सर अब समझ पा रहे हैं, अब थोड़ा सा काम खतरनाक होने वाला है। मैंने कहा जी बिल्कुल होगा, क्योंकि सर अब गैस ने इसको लात मार दी होगी पिस्टन को ऊपर, चल भाई चल ऊपर चल, तो ये देखिए पिस्टन इतना ऊपर आ गया, दिख रहा है? <coughs> ये देखिए पिस्टन इतना ऊपर आ गया। अगर पिस्टन इतना ऊपर आ गया तो ये देखिए, ये जो दिख रहा है चेंज इन वॉल्यूम, ये जो दिख रहा है चेंज इन वॉल्यूम, इसको मान लो डीवी, इसको मान लो, इसको मान लो delta V, change in volume, delta V, ये क्या आया? Change in volume, change in volume. और अगर आप देख रहे हो तो भैया काम किसने करा? सिस्टम ने। गैस एक्सपेंड हुई है, गैस काम कर रही है, पिस्टन ऊपर जाने का, नहीं तो मुक्का मार दूंगा। मतलब इस केस में work done by the system हुआ है, work done by the system हुआ है। क्या हुआ है sir ji? Work done by the system हुआ है। मैंने कहा अच्छी बात है, मैंने कहा कोई दिक्कत की बात नहीं है, work done by the system हुआ है। पहले इतना बनाओ, फिर आगे एक और मजेदार बात बताता हूं। जल्दी बनाओ, जल्दी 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 बनाओ, <coughs> जल्दी जल्दी, टाइम कम है भाई, टाइम कम है, <coughs> जल्दी। हो गया, हो गया, चलो। अब क्या होता है जब एक्सपेंशन होता है, ड्यूरिंग एक्सपेंशन, ड्यूरिंग एक्सपेंशन भाई गैस के पार्टिकल दूर दूर आते हैं तो गैस होती है ठंडी। During expansion cooling of gas takes place, cooling of gas takes place. ठीक है, गैस क्या होती है सर? ठंडी होती है। गैस क्या होती है? ठंडी होती है, ऐसे। ठीक है, क्या होती है सर जी? ड्यूरिंग एक्सपेंशन गैस क्या होती है? कूल होती है, और कूल होगी तो ठंडी हो जाएगी, सिंपल सी बात है, कूल होगी ना, क्योंकि सर पार्टिकल दूर दूर जा रहे हैं, दूर दूर जा रहे हैं तो उनकी एनर्जी कम हो जाएगी, एनर्जी कम हो जाएगी तो भैया क्या होगी, ठंडी होगी कि नहीं होगी? जी बिल्कुल सर ठंडी होगी, जी बिल्कुल सर ठंडी होगी। हमने कहा ठीक है, लेकिन उसको वापस इक्विलिब्रियम में आना है। पहले भैया जितनी गर्म थी वो कहता मेरे को तो गर्म उतनी चाहिए, तो वो तो कह रही है अब तो ठंडी हो रहे, तो भैया ये कुछ नहीं करेगी, ये बाहर से एनर्जी को एब्जॉर्ब करेगी, क्योंकि अब इसको कहीं से तो एनर्जी मिलेगी नहीं, तो ये कहां से खींचेगी? सराउंडिंग से। चल आजा आजा, तो भैया come in for thermal equilibrium में आने के लिए, फॉर थर्मल इक्विलिब्रियम में आने के लिए, ठीक है। अब देखिए heat absorb, heat absorb from the surrounding, heat absorb from the surrounding, ये बात याद रखना, heat absorb from the surrounding. ये पूछता है कभी कभी, ये एक आध नंबर में पूछा जा सकता है, ज्यादा नहीं लेकिन एक आध नंबर में पूछ सकता है भैया कि सिंपल सी बात है, जब एक्सपेंशन होता है तो हीट एब्जॉर्ब करता है कि वो रिलीज करता है, तो भैया हीट वो क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है। क्यों एब्जॉर्ब करता है? For thermal equilibrium, for thermal equilibrium. ये बात आपको पता होनी चाहिए, क्लियर है? अच्छा, अब अपन को ये देखना है ये जो वॉल्यूम का चेंज आया है, ये जो वॉल्यूम का चेंज आया है इसमें कितना वर्क डन लगा है, इसमें कितना वर्क डन लगा है, कितना वर्क डन उसने किया है कि इस वॉल्यूम में चेंजेस आए। तो हमने कहा ठीक है देख लेते हैं फटाफट, जल्दी स्क्रीनशॉट लेंगे, जल्दी इतना स्क्रीनशॉट लेंगे, फिर मैं नेक्स्ट बताने वाला हूं। जल्दी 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 जल्दी, कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम? चलिए एक बात और बताऊंगा, थोड़ा सा डायग्राम मैं फिर से पीछे बनाने वाला हूं, काम का है थोड़ा, इतना क्लियर हुआ क्या नहीं, थोड़ा सजा दें क्या, ये लो, ठीक है, जल्दी बनाओ, फिर अभी एक्सपेंशन का केस देखते हैं। कर लूं, आगे बढ़ू, आगे बढ़ू, चलिए सर अब देखिए <laughs> वो डायग्राम पता है इसलिए चाहिए, अब वो क्या कॉपी नहीं होता यार, ये तरीका और मेरे को सीखना पड़ेगा थोड़ा सा, पीछे वाला डायग्राम इधर आगे कॉपी नहीं होता है। चलो देखो ध्यान से देखना भाई, भैया सिर्फ आप लोग के लिए करवा रहा हूं मैं ये डेरिवेशन, ठीक है, क्योंकि आपके स्कूल्स में पूछता है, इसलिए हल्के में बिल्कुल नहीं लेने का, बिल्कुल हल्के में नहीं लेने का, ठीक है। आप जानते हो नीचे से कौन सा प्रेशर लग रहा है, पी गैस, और ऊपर से कौन सा लग रहा है, पी एक्सटर्नल। और आप जानते हो कि भैया जो अपना पी एक्सटर्नल प्रेशर है वो आपका कम है as compare to P gas, ठीक है। अब देखो मैं आपको क्या इंपॉर्टेंट बताने वाला हूं। पहले वॉल्यूम कितना था, पहले वॉल्यूम इतना था, इसको कहेंगे V1, और बाद का वॉल्यूम जो बढ़ गया है फाइनल वॉल्यूम वो कितना है V2, और चेंज कितना आया वॉल्यूम में, डेल्टा V। अपन को यही निकालना है कि जब ये वॉल्यूम चेंज हुआ डेल्टा V तो उसमें कितना वर्क डन करने को मिला। तो हमने कहा ठीक है आ जाओ सर, सिंपल सा है अपना कर देंगे। वर्क क्या होता है, वर्क क्या होता है सर, वर्क का फॉर्मूला होता है P external into delta V। हमने कहा अच्छी बात है। तो सर अब हमें क्या करना है, डेल्टा वी के लिए निकालना है, तो छोटे छोटे टुकड़ों में निकलेगा, और आप हमेशा जानते हो छोटे छोटे टुकड़ों को प्लस कर दो, उसी को कहते हैं इंटीग्रेशन। तो हमें इंटीग्रेट करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा भैया, इंटीग्रेट करना पड़ेगा। चलिए अब भैया बायो वाले डरेगा नहीं कोई इंटीग्रेशन की बात पे, मजेदार है, फिजिक्स में तो पढ़ते ही हो, तो इंटीग्रेट करना है P external into delta V, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं। हमने कहा ठीक है सर, लिमिट भी रहेगी। फाइनल वॉल्यूम क्या था V2, initial volume क्या था V1। हमने कहा अच्छी बात है, हमने कहा बहुत बढ़िया बात है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है, अच्छी है, अच्छी है, हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा। अब सर लेकिन फिर भी थोड़ा सा कुछ करना पड़ेगा। मैंने कहा क्या करना पड़ेगा सर, इसको थोड़ा सा अपन शांतिपूर्वक इसको खत्म करें। मैंने कहा ठीक है। <coughs> तो इनने कहा सर जब थर्मल इक्विलिब्रियम आया था तो थर्मल इक्विलिब्रियम में क्या हुआ था, अपन ये बोल रहे थे कि P external किसके बराबर था सर, P, P क्या मतलब है, pressure of gas, pressure of gas. और अपन जानते हैं एक और चीज, आइडियल गैस इक्वेशन। हाँ सर हाँ, आइडियल गैस इक्वेशन क्या होती है बेटा, PV equals to nRT। यहां से अगर मैं P की वैल्यू निकालूं तो क्या हो जाएगा, nRT upon V हो जाएगा क्या नहीं हो जाएगा। और अगर देखा जाए तो P क्या है, ये P gas है और ये किसके बराबर है, P external. तो मैं इधर पे ये पुट कर सकता हूं क्या नहीं, हाँ सर कर सकते हो, कर सकते हो। माइनस बाहर कर लिया V2 upon V1, और P external के क्या लिख सकता हूं, nRT upon V delta V। अच्छा, इतने में कोई डाउट, इतने में कोई डाउट हो तो बताइए जल्दी, हो तो बताइए, थोड़ा सा उसको अपन शॉर्ट कर लेंगे, टेंशन नहीं लो। दिख रहा है कोई दिक्कत तो नहीं है, एक बार मैं चेक कर लेता हूं फटाफट, देखिए जल्दी। हाँ विजिबल है, विजिबल है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो आ जाओ आ जाओ। चलिए अब ध्यान से देखो सर, एक और काम करेंगे बहुत मजेदार। Sir W as it is minus N R T हो जाएगा बाहर, V1 V2, और ये क्या हो जाएगा सर, सर थोड़ा सॉल्व करिएगा अच्छे से, मजा आएगा आपको, मजा आएगा। क्या होगा, one upon V dV, one upon V dV। अब सर कौन मुझे बताएगा इंटीग्रेशन का formula, integrate one upon x into d x, इसका फॉर्मूला कौन बताएगा जल्दी, कोई भी कमेंट सेक्शन में बता दे भाई। मैथ्स वाले तो चिल्ला चिल्ला के बोल देंगे sir log x, sir log x, क्योंकि log x का डिफरेंशिएशन होता है वन अपॉन एक्स। हमने कहा ठीक है सर, मिल गया, मिल गया सर, मिल गया। तो W equals to minus nRT माइनस एनआरटी, अंदर हो जाएगा लॉग, लॉग क्या आ जाएगा v, और यहां पर हो जाएगा v2 minus, sorry v2 और v1। ये लिमिट है ना, अभी लिमिट कहीं जाएगी थोड़ी, अभी लिमिट कहीं जाएगी थोड़ी। चलो अब इसको भी थोड़ा सा शॉर्ट अरेंजमेंट में लिख दें, फिर अपन चलते हैं, थोड़ा सा जगह बनानी पड़ेगी भाई, बिना जगह बनाए कुछ नहीं होगा। चलो बात समझ में आई? इतना समझ में आया तो पहले एक बार बोल दो भाई, चमका क्या नहीं चमका, चमका क्या नहीं चमका, पहले तो ये बताओ। चलिए इतना क्लियर है सबको? चलिए सर आप थोड़ा सा उधर शिफ्ट हो सकते हैं क्या? नहीं होंगे तो हम कल तो देंगे ही आपको, फिर भी हम आपसे आपकी वो पूछ रहे थे राय। चलो अब एक काम करो, इन सबको ले लो, सबको ले लो, बढ़िया। सर सिस्टमैटिक तो आपको जमाना पड़ेगा तभी मजा आएगा। ये देखो ये हो गया, पार्टीशन चलेगा भैया, पार्टीशन। चलो आ जाते हैं। अब क्या है सर, देखिए अपन हमेशा आपने उसमें पढ़ा होगा किसमें, फिजिक्स में और एज वेल एज मैथमेटिक्स में, तो उनको दिक्कत नहीं आएगी। माइनस एनआरटी पे तो कोई दिक्कत नहीं है मुझे। पहले क्या होता है सर, हायर लिमिट रखाती है, V2 रखाएगी तो हो जाएगा log V2 minus log V1। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत? एक यही फॉर्मूला होता है, एक फॉर्मूला होता है सर, देखिए log m minus log n, मैंने पढ़ाया है भैया केमिकल काइनेटिक्स में, और मैंने पढ़ाया है आपको ये ट्वेल्थ का बता रहा हूं केमिकल काइनेटिक्स, आपको भी कहीं कहीं थोड़ा चीजें याद होनी चाहिए, क्योंकि मैं बोलता हूं भैया सबको पढ़ना है आके बैठ के, लॉग एम अपॉन एन। और ये फॉर्मूला ऐसा फॉर्मूला है जो आप सबने बचपन में पढ़ा हुआ है। सर ये फॉर्मूला आता है भाई, ये फॉर्मूला तो आपको आना चाहिए, ये फॉर्मूला तो आपको आना चाहिए। पुटअप करिए सर, तो क्या हो जाएगा, W equals to minus nRT log M upon N, क्या हो जाएगा log V2 upon V1, यही होगा। अब यहां पर सर क्या है, ये base to the power E है, base to the power E है। अगर इस base to the power E को 10 में बदलते हैं तो यह होता है W equals to minus two point three zero three N R T log base to the power 10 V2 upon V1। Sir ये देखिए आपका फाइनली फॉर्मूला आपके सामने है। <coughs> कुछ नहीं किया बेस में 10, क्योंकि आपके पास जो लॉग टेबल होता है वो यही होता है। फाइनल फॉर्मूला आपके सामने आ गया है, देख लीजिए एक बार।
देख लीजिए आपके सामने ये फॉर्मूला तैयार है जो अपन को लेके आना था। जल्दी देखिए, जल्दी एक बार पीछे भी दिखा सकता हूं, देखिए V2 upon V log 10 2.303 nRT, देखिए nRT सबका सब यहां पर सेम है। देख लीजिए, जल्दी देखिए, जल्दी देखिए, फिर आगे बढ़ते हैं। जल्दी देखिए, जल्दी देखिए, फिर आगे बढ़ते हैं, जल्दी जल्दी। <coughs> हुआ हुआ क्या है, मेरे को वो साइड वाला हटाना पड़ेगा भाई अभी, इसीलिए उसका डायग्राम बना लीजिए, मैं उसको हटा रहा हूं क्योंकि मेरे को वहां पर काम है। चलो चलो जल्दी जल्दी हुआ, चलो हो गया होगा भाई, हो गया होगा, आ जाओ आ जाओ, जल्दी आओ, जल्दी आओ, जल्दी। चलो अब आपने एक लॉ पढ़ा होगा, वैसे याद तो आपको होगा नहीं, स्टेट्स ऑफ मैटर का है, अकॉर्डिंग टू बॉयल्स लॉ ये रिलेशन होता है प्रेशर एंड वॉल्यूम के बीच में। ये जो रिश्ता है किसके बीच में, प्रेशर और वॉल्यूम के बीच में, ठीक है। लड़कियों को बड़ा पता होगा, एक सीरियल आता था ये रिश्ता क्या कहलाता है, है ना, वही वाला, तो इनका रिलेशन आपको बताना है। तो भैया प्रेशर जो होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसके, वॉल्यूम के। किसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, वॉल्यूम के। <coughs> लेट सपोज अगर मैं इसको हटाता हूं प्रोपोर्शनलिटी का साइन, तो ये होता है के अपॉन we. क्या होता है, के अपॉन we. और सॉल्व करता हूं तो PV इक्वल्स टू के, मतलब PV इक्वल्स टू हो जाता है कांस्टेंट। क्या हो जाता है, कांस्टेंट। बस भाई मस्ती मजाक नहीं, लगे रहिए, सब लोग को पढ़ाई करनी है। PV इक्वल्स टू के, जिसको अपन क्या नाम देते हैं, कांस्टेंट। लेट सपोज, सपोज अगर आपका प्रेशर P1 है एंड वॉल्यूम V1 है, तो क्या हो जाएगा, P1 V1 equals to K, P1 V1 equals to K। अगर आपका प्रेशर P2 है और वॉल्यूम V2 है, तो भैया क्या होने वाला है, तो हो जाएगा P2 V2 equals to K। हो जाएगा क्या नहीं हो जाएगा? और जब जब गजब, जब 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 गजब, जब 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 गजब, क्या गजब, अगर मैं दोनों इक्वेशन को इक्वेट कर दूं, ये इक्वेशन वन, ये इक्वेशन टू, तो क्या हो जाएगा, P1 V1 equals to P2 V2, होगा क्या नहीं होगा, P1 V1 equals to P2 V2। और अगर मैं इसको थोड़ा सॉल्व करूं तो मैं अगर बोलूं तो ये हो जाएगा P1 upon P2 और V2 upon V1। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत? कहोगे सर ये क्यों करवा रहे हो, हमें समझ में नहीं आ रहा। भैया कभी कभी ऐसा होगा आपके पास, कभी कभी ऐसा होगा <coughs> कि आपको वॉल्यूम नहीं देगा, आपको प्रेशर देखा तो वॉल्यूम और प्रेशर का रिलेशन आपके सामने ले आया। हाँ, V2 V1 equals to P1 upon P2। तो जब इस फॉर्मूले को मैं प्रेशर के टर्म्स में लिखूंगा, किसके टर्म्स में लिखूंगा? प्रेशर, तो W equals to minus two point three zero three N R T log to the power base ten और V2 upon V1 के क्या लिख दूं? P1 upon P2। ये कराना था मेरे को, मजा थोड़ी आ रहा था कि आपको ये सब पढ़ा रहा हूं मैं। हाँ हाँ, तो ये दो फॉर्मूले, एक प्रेशर को लेता हुआ और एक वॉल्यूम को लेता हुआ आपके सामने। चलो जल्दी नोट डाउन। चलिए, कोई दिक्कत तो नहीं, मजा आया? ड्राइव हुआ फॉर्मूला क्या नहीं? मैंने कहा ही था सर मजा आएगा, मजा आएगा। चलो पीछे देख लेते हैं। ये बात थी एक्सपेंशन की। किसकी सर? एक्सपेंशन की। सर तो क्या एक्सपेंशन की बात होती है, क्या कंप्रेशन की बात नहीं होती? मैंने कहा होती तो है, अभी कंप्रेशन भी देख लेंगे। पहले भाई एक बार अगर ये समझ में आया हो तो एक बार चमका हो जाए, एक बार चमका चमका हो जाए, हुआ है क्या नहीं हुआ है। चलिए पीछे देख लेते हैं। ठीक है, पीछे देख लेते हैं। ये देखिए, यही था क्या नहीं था? देखिए दोनों फॉर्मूले कर लिया अपन ने, एक ये फॉर्मूला भी निकाल लिया। हम्म हम्म चलो एक ये फॉर्मूला भी हो गया और एक ये फॉर्मूला भी हो गया प्रेशर को लेके। कोई दिक्कत, कोई दुख, कोई दर्द, दोनों फॉर्मूले हो गए। ये फॉर्मूला नंबर वन और ये formula number two, two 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 two. चलिए जल्दी करो, जल्दी नोट डाउन करो, एक स्क्रीनशॉट इसका भी लो, जल्दी स्क्रीनशॉट लो फटाफट, फिर आगे बात करते हैं और मजेदार बात करते हैं। <coughs> ऐसा नहीं क्या थोड़ी ऐसी बातें, मजेदार बात करेंगे। चलो हटा दूं, स्क्रीनशॉट ले लिया ना, ठीक है। अब देखो सर आगे क्या है। ओ सर देखिए जो आप बोल रहे थे वो आ गया। हाँ, work done during isothermal compression. अभी क्या हो रहा था सर? अभी एक्सपेंशन हुआ था, अब बात है कंप्रेशन की। अब बात है कंप्रेशन की, जरा समझना अच्छे से देखना। ये पिस्टन है, अंदर गैस होगी, अंदर क्या होगी? गैस होगी। अब ये ऊपर से कौन सा प्रेशर? पी एक्सटर्नल, नीचे से कौन सा प्रेशर? P gas. अब सर मान लो अगर एक्सटर्नल ज्यादा है, हाँ, अंदर जा अंदर जा, अगर एक्सटर्नल प्रेशर ज्यादा है किससे? प्रेशर ऑफ गैस से, तो क्या होगा? तो क्या होगा सर? ये अंदर की तरफ जाएगा, सर ये अंदर की तरफ जाएगा, सर ये अंदर की तरफ जाएगा।
ये देखिए पिस्टन कहां आ गया, अंदर आ गया। तो गैस देखिए पहले कितने में थी और अब क्या हो रही है, अब कंप्रेस हो गई है। अब क्या हो गई है, कंप्रेस हो गई है। कुछ वॉल्यूम कम हो गया है। कितना वॉल्यूम कम हुआ है सर? इतना, डेल्टा वी वॉल्यूम क्या हो गया है, कम हो गया है। तो ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए, पहले वॉल्यूम कितना था, ये ये था V1, अब फाइनल वॉल्यूम क्या है, ये V2। दिख रहा है क्या नहीं दिख रहा है? कम हो गया है। क्या हो गया है सर? कम हो गया है। क्या हो गया है? कम हो गया है। तो यही बस आपको पता होना चाहिए। तो यहां पर बस वॉल्यूम में हेरफेर है और कोई भी हेरफेर नहीं। पक्का? कोई दिक्कत तो नहीं? कंफर्म? चलिए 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 चलिए, क्या हुआ, पहले अलग चीज हुई थी। पहले क्या हुआ था देखो, मैं आपको एक चीज और बताता हूं। दो वॉल्यूम थे पहले, ये वाला वॉल्यूम और ये वाला वॉल्यूम। ये जो बड़ा वाला वॉल्यूम था, जो बड़ा वाला वॉल्यूम दिख रहा है, इसको अपन ने माना था भैया, अगर आपको याद हो वहां पे, तो इसको अपन ने क्या माना था, बड़े वाले वॉल्यूम को V1। और जो ये छोटा वाला वॉल्यूम था इसको क्या माना था, अरे सर ये V1 था और ये V2 था। पीछे चल के देखो, पीछे चल के देखो सब मिलेगा, पीछे चल के देखो सब मिलेगा। कहां से? ये देखो, यही था अपना। अब इसमें क्या था अपन का, देखो पहले ये V1 था, यही था ना, फिर एक्सपेंड होके ये V2 हो गया था, मतलब बड़ा वाला वॉल्यूम V2 था। बड़ा वाला वॉल्यूम क्या था सर, V2। देखिए बड़ा वाला क्या था, V2, छोटा वाला क्या था, V1, यही था कि नहीं था। और <clears throat> जब मैं इसका फॉर्मूला ड्राइव करूंगा, W इक्वल्स टू क्या था, integration P external into delta V, यही होगा। तो अब क्या होगा, फाइनल माइनस इनिशियल, नीचे क्या होता है इनिशियल, ऊपर क्या होता है फाइनल। फाइनल क्या है सर? सर फाइनल इस बार V1 है, क्योंकि बाद में हुआ ना V1 compress होने के बाद, तो V1 का चला जाएगा ऊपर और नीचे क्या आ जाएगा V2। तो जो आपका पूरा फॉर्मूला ड्राइव हो क्या आएगा, <coughs> जो पूरा फॉर्मूला आपका ड्राइव हो क्या आएगा, उसमें क्या हो जाएगा, लॉग नीचे बेस टू द पावर 10, और भैया ऊपर क्या है V1, नीचे क्या है V2, उधर क्या आया था सर, उधर आया था V2 upon V1। बस ये याद रखना, कंप्रेशन में ये बदल जाते हैं, ये देखिए। और अगर ये V1 upon V2 हो गया तो प्रेशर के टर्म्स में क्या हो जाएगा, P2 upon P1। बस इतना फर्क है और कोई फर्क इसके अंदर नहीं है, क्योंकि सर कंप्रेशन में वॉल्यूम कम हो गया, एक्सपेंशन में वॉल्यूम बढ़ गया था, बस इतना फर्क है और कुछ नहीं। देख लीजिए ना, पीछे जाके देख लीजिए, <coughs> ये देख लीजिए, V2 upon V1, और यहां देखिए कंप्रेशन में V1 upon V2, यहां देखिए P1 upon P2, यहां देखिए P2 upon P1। दूसरी बात सर, कंप्रेशन में क्या हो रहा है, वर्क ऑन द सिस्टम है, वर्क ऑन द सिस्टम है। और जब वर्क ऑन द सिस्टम होता है तो भैया वर्क कैसा होता है, पॉजिटिव। इसलिए देखिए इस साइन के आगे क्या लगा हुआ है, प्लस, इधर पे क्या लगा हुआ है, प्लस, लेकिन इधर क्या लगा था, माइनस। क्यों? क्योंकि ये work done by the system था। क्या था sir ji, by the system. कैसा था, बाय द सिस्टम. जल्दी देखिए, जल्दी देखिए, जल्दी, ये क्या था, बाय द सिस्टम. चलो जल्दी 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 जल्दी, बस कोई दिक्कत की बात नहीं है, इतना याद रखना। यहां पर क्या है, ऊपर क्या आएगा V1, नीचे क्या आएगा V2, और ये माइनस नहीं आएगा। बाकी पूरा आप सॉल्व करोगे हो जाएगा, बाकी पूरा आप सॉल्व करोगे डिक्टू सेम होने वाला है। करना तो नहीं है, करना है तो लोग वो भी कर देते भाई। कंप्रेशन, कंप्रेशन माइनस हट जाएगा, ये लो माइनस हट गया। अब इधर आओ, आ, इसमें देखो फाइनल क्या है, फाइनल अपना है V1 और इनिशियल क्या है V2। चलिए फाइनल क्या है V1 और इनिशियल क्या है V2। ये भी V1, ये भी V2, ये भी V1, ये भी V2, ये V1 V2, और अब सबके माइनस हटाते चलो बस, ठीक है। अब इधर साइड आओ, इधर साइड क्या हो जाएगा, क्योंकि देखिए ऊपर V1 V2 है तो ये V1 ये V2, और ये माइनस हटाओ, ये माइनस हटाओ, अरे आजा भाई, ये क्या हो जाएगा अपना, ये भी हो जाएगा अपना V1 और ये V2, ये अपना V1 V2 और ये अपना माइनस, ये अपना P2 upon P1, ये, और ये हो जाएगा अब ऑन द सिस्टम. सर पूरा चेंज हो गया है, ये आ गया कंप्रेशन के लिए, यही निकाला है अभी पीछे यही लिखा हुआ है, देखो ना, जाके देखा करो क्या है, V2 upon V1 upon V2, V1 upon V2, pressure के टर्म्स में P2 upon P1, ये देखिए पूरा आ गया, पूरा ये चेंज हो गया भैया। अब ये किसका है, कंप्रेशन का। सर दोनों दोनों के दोनों दोनों डेरिवेशन पूरे करवा दिए। कहोगे सर फालतू बात मत करो, डेरिवेशन कोई पूरा नहीं करवाया, थोड़ा मिटार मिटार के आपने हमें उल्लू बना दिया है। मैंने कहा कोई उल्लू नहीं बनाया यार, ठीक है, कोई उल्लू नहीं बनाया, जल्दी करो, फालतू बात करते रहते उल्लू बना दिया उल्लू बना दिया, कोई उल्लू नहीं बनाया, जल्दी करो, जल्दी जल्दी जल्दी।
चलो हो गया, हो गया, हुआ। चलो अब चलते हैं, अब आगे देखते हैं आगे क्या है। चलिए चलिए, इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लीजिए। देखिए, isothermal compression <coughs> work of ideal gas may be drive similarly and <coughs> it has exactly <coughs> it has exactly the same value with positive sign. किसके साइन? Positive sign. ये कंप्रेशन है, ये क्या है? कंप्रेशन है। ये भी अच्छी बात है, यहां कंप्रेशन लिख दो। चलो ये कंप्रेशन है, ठीक है। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए, ले लिया। चलो आगे बढ़ेंगे। पहले एक बार बता दो भाई, इतना चमका के नहीं चमका, दोनों क्लियर हैं क्या नहीं है? जल्दी एक बार एक बार एक बार एक बार एक बार एक बार चमका ना। बस भैया थोड़ा सा फर्क था जो मैंने आपको बता दिया है, उस चीज में कंफ्यूज नहीं होना, बस जो मैं आपको बार बार बता के आया हूं। कंप्रेशन के केस में ये हुआ कंप्रेशन, है ना, तो याद रखिए ये हुआ कंप्रेशन। पहले ये अपना V1 मानते थे अपन इसको, है ना, ये V1 था, यही था V1। नहीं सर, ये V1 नहीं था। याद करो भाई, आपका जब एक्सपेंड हुआ था तो एक्सपेंड में आपने क्या मांगा था? आपने एक्सपेंड में आपका पिस्टन यहां था, एक्सपेंड में आपका पिस्टन यहां पे था, तो आपने इसको V1 माना था, और फिर आगे चल के इसको क्या माना था? V2। तो अब क्या था कि ये जो V2 था ये इनकी इनिशियल कंडीशन ही थी, और V1 क्या था? इनका फाइनल कंडीशन था। इसीलिए सर साइन उल्टा हुआ है, V1 ऊपर चला गया और V2 नीचे आ गया। <coughs> जो ये समझ गया वो खेल खेल गया, वो खेल खेल गया। चलो आगे बढ़ेंगे। ओके सर, फ्री एक्सपेंशन, ये भी बढ़िया है सर। मतलब वो कह रहा है फ्री एक्सपेंशन मतलब कोई बंदिश नहीं है। हाँ, कोई भी बंदिश नहीं है। जो अभी चल रहा था ना कि आपके बीकर के ऊपर एक पिस्टन रखा था ऐसा ऐसे, और गैस अपने आप को कह रही थी भैया मैं तो जाऊंगी, मैं तो जाऊंगी, मैं तो घूम के आऊंगी, मैं तो घूम के आऊंगी, ऐसा कह रही थी। लेकिन अब नहीं कह पा रही है, अब वो एक्सपेंड कर रही है। क्या कर रही है? एक्सपेंड। और अभी तक क्या था, ऊपर एक प्रेशर था, पी एक्सटर्नल जो इस गैस को एक्सपेंड होने से रोक रहा था। अब उनने कहा भैया फ्री एक्सपेंशन मतलब कोई नहीं है ऊपर रोकने वाला, रोकने वाला नहीं है तो क्या वो ये रुकेगी? कहिए नहीं मैं तो नहीं रुकेगी, दौड़ लगाती हुई जाएगी। जैसे मान लो आपको आपके घर वाले बोलते तेरे को दो दिन की छुट्टी देता हूं, कोई रोक टोक नहीं है, रात भर घूम दिन भर घूम, क्या घर आओगे? नहीं आए, रात भर डिचिंग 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 नाचेंगे एकदम बढ़िया घूमते फिरोगे। तो फ्री एक्सपेंशन में क्या होता है सर, एक्सटर्नल <coughs> प्रेशर जीरो हो जाता है। <coughs> एक मिनट रुकना है यार सर, थोड़ा पानी पी लें। चलिए <clears throat> तो फ्री एक्सपेंशन में क्या होता है सर जी, पी एक्सटर्नल जीरो, कोई बंदिश नहीं है, रुक जा रुक जा रुक जा, नहीं होगा ऐसा कोई। जैसे आप मानते हो ना आपकी गाड़ी कितनी स्लो चलती है जब वहां पर ट्रैफिक पुलिस वाले खड़े रहते हैं, हेलमेट चेक हो रहा है, कहीं आपके लाइसेंस चेक हो रहा है, तो आप धीरे धीरे चलते हुए पकड़ना ले पकड़ना ले पकड़ना ले, कोई नहीं है तो दोस्त क्या बोलता है, भगा रे भगा, निकल निकल निकल, बहुत तेजी में। तो जब तक बंदिश नहीं है तो फ्री एक्सपेंशन, बंदिश आ गई तो पी एक्सटर्नल हो जाता है कुछ, तो पी एक्सटर्नल इस केस में क्या हो जाएगा, जीरो। तो आप देखिए अगर मैं फ्री एक्सपेंशन की बात करूं तो फ्री एक्सपेंशन में क्या होता है, फॉर्मूला क्या है सर? सर फॉर्मूला है minus P external into delta V, और आप जानते हो कि भैया पी एक्सटर्नल जीरो हो जाएगा, वो जीरो हो गया तो जीरो इंटू डेल्टा वी, तो सर यहां पर आ गया <coughs> जीरो। फ्री एक्सपेंशन में वर्क डन होता है जीरो, ये बात याद रखनी है, क्योंकि भैया पी एक्सटर्नल जीरो है, और अगर पी एक्सटर्नल जीरो है तो भैया वर्क एक्सपेंशन, फ्री एक्सपेंशन में वर्क डन कैसा हो जाएगा, जीरो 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 हो जाएगा सर। कैसा हो जाएगा, जीरो। हमने कहा अच्छी बात है, कोई दिक्कत की बात थोड़ी है। और अगर यहीं पर यहीं पर मैं वो ले लूं, क्या ले लूं, according to first law, first law जानते हो क्या नहीं? अरे भैया एक बार फर्स्ट लॉ का एक्सप्रेशन लिख दो जरा, अगर जानते हो तो एक बार फर्स्ट लॉ का एक्सप्रेशन लिख दो भाई, नहीं तो कट्टी हो जाऊंगा, नहीं तो <coughs> कट्टी हो जाऊंगा। जल्दी फ्री एक्सपेंशन का, सॉरी फर्स्ट लॉ का एक्सप्रेशन लिख दो भाई, कट्टी हो जाऊंगा नहीं तो। मैंने कहा चलो ठीक है। क्या होता है, delta U equals to Q plus W, और अगर W के जगह पे रखूं मैं क्या ये वाली value minus P external into delta V, यही होगा। चलो आप थोड़ा छोटा छोटा कर दें, छोटा छोटा कर दें, तनक तनक सा, तनक तनक सा।
चलो अब अगर ये कर दिया और आप जानते हो पी एक्सटर्नल कितना है, जीरो है, अगर पी एक्सटर्नल जीरो है तो आपका डेल्टा यू किसके बराबर हो गया? ओ माय गॉड, मतलब इस फ्री एक्सपेंशन में जो भी इंटरनल एनर्जी में चेंज आता है वो किसके बराबर होता है? हीट के बराबर। In by God free expansion change in internal energy, change in internal energy is equal to, is equal to heat supplied, heat supplied. Work पे कोई लेना देना ही नहीं है। फ्री एक्सपेंशन में भैया वर्क होता है जीरो, जीरो तो उस पे कोई लेना देना नहीं है। तो भैया आज तीन केस पढ़ाए मैंने आपको, पहले इसको नोट डाउन कर लीजिए फिर बात करते हैं। आज मैंने आपको तीन केस पढ़ाए हैं, <coughs> मैंने एक्सपेंशन बताया है, मैंने कंप्रेशन बताया है और साथ ही साथ मैंने आपको फ्री एक्सपेंशन बताया है। तीनों इंपॉर्टेंट हैं, तीनों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बोले तो काबिलियत तारीफ जरूरी भी है और करनी भी चाहिए, करनी भी चाहिए। जल्दी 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 हो गया, हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं? तो याद रखना है इस केस में फ्री एक्सपेंशन में जो इंटरनल एनर्जी में चेंज आता है वो किसके बराबर होता है? Heat supplied. एक बार लिख देंगे, एक बार भैया सब लोग मिलके ये वाला एक्सप्रेशन लिखेंगे, delta U equals to Q, delta U equals to Q. सबको देखना चाहूंगा भैया मैं, कितने लोग लिखते हैं इसको, भैया मैं देखूंगा, अगर नहीं लिखा तो लड़ाई हो जाएगी भाई। जल्दी जल्दी, delta U equals to Q. तो भैया ये वर्क डन पूरा आज खत्म होने वाला है, पूरा वर्क डन निपटा दिया है मैंने। जल्दी जल्दी <coughs> भैया, जल्दी जल्दी खत्म किया जाए, जल्दी खत्म किया जाए, लेट ना हो, जल्दी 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 जल्दी। चलिए कर लिया चालू, कोई दिक्कत तो नहीं, नोट डाउन हो गया पक्का? चलिए सर, तो आज क्या क्या हो गया एक बार थोड़ा कंपाइल करते हैं और बस खत्म करते हैं। सर ये तो ये मत दिखाओ यार, बहुत खतरनाक सी चीज दिखती है, है ना, मारूंगा और ज्यादा बोलोगे तो। चलो, तो आज अपन ने क्या देखा, work done in reversible isothermal process, जिसमें पहला देखा कंप्रेशन, पहला नहीं पहला एक्सपेंशन देखा था, फिर कंप्रेशन और फिर उसके बाद फ्री एक्सपेंशन। फिर क्या देखा अपन ने, फ्री एक्सपेंशन। कोई दिक्कत की बात?
ये तीनों चीज मैंने आपको आज करवाई है, ये तीनों चीज मैंने आपको आज करवाई है और मजा भी आया होगा। अगर आया तो एक बार भैया चमका के नहीं चमका सर, पूरा वर्क डन समाप्त हो गया है। अब वर्क डन का टॉपिक हो गया है खत्म। कल मिलेंगे गरम चीजों से, हीट हीट, ठीक है। तो कल बनाएंगे भीट, हीट मिलने वाले हैं अपन, क्या मिलने वाले हैं कल? हीट। चलिए तो सर एक बार इसको भी क्लियर कर रहा हूं, देखिए एक ये पढ़ाया फ्री एक्सपेंशन, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फॉर्मूला आपके सामने है, जल्दी जल्दी पूरे में दिखा देता हूं। ये फ्री एक्सपेंशन हो गया, ये भैया कंप्रेशन का फॉर्मूला है, किसका है? कंप्रेशन का, ये वॉल्यूम ये प्रेशर। जल्दी स्क्रीनशॉट लो, फिर पीछे चलो, ये ये आ गया आपका किसका? एक्सपेंशन का, किसका आ गया? एक्सपेंशन का, V2 upon V1, P1 upon P2, ले लिया, यहां तक ही था बस। ओ यस, ये हुआ समाप्त, ये चीजें हो गई समाप्त भैया। तो आज मजा आया होगा, मैंने ऑलमोस्ट आपको सारी चीजें बता दी है और कोई दिक्कतें आपको देखने को नहीं मिली होगी। <coughs> बस चीजें हैं कि सर आपको पढ़ाई करनी है और दबा के पढ़ाई करनी है तभी मजा आएगा, नहीं तो मजा नहीं आएगा। और सर अपनी सोच बड़ी है और बड़ी सोच के लिए बड़ी मेहनत लगती है, तब जाके इधर पे कुछ हो पाता है। सर मैं तो कमर कस के बैठा हूं, आप भी। मैंने क्या कहा है सर, ये chapter is all about practice revision. अगर आप थोड़ा थोड़ा पढ़ते चलोगे, आपको खुद दिख रहा है मैं बड़े वीडियोस नहीं बना रहा हूं, 40 मिनट, 50 मिनट, 55 मिनट, 60 मिनट। क्यों? मैं नहीं चाहता एक ही बार में इतना सारा दे दूं कि आपके पास और भी सब्जेक्ट्स हैं, तो छोटे छोटे वीडियोस हैं, हो जाएगा, टेंशन मतलब मैं बैठा हूं ना, मैं हूं ना, सब खत्म करवा दूंगा। लेकिन लेकिन <coughs> आपको पढ़ना पड़ेगा। Magnet Brains और मैं साथ ही साथ कमर कस के बैठे हैं। Magnet Brains के दो चैनल हैं, आप सभी जानते हैं, एक English medium as well as Hindi medium. English medium में सीबीएसई हर दिन क्लास 11 ट्वेल्थ के लेक्चर्स लेके मैं आपके सामने आता हूं और रोज अपन काम करते हैं, बढ़िया तरीके से काम चलते रहते हैं। स्पोकन इंग्लिश, सीयूटी, एनटीएसई जैसे सारे के सारे कोर्सेस अवेलेबल है सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। आपका काम है सिर्फ पढ़ना। ओलंपियाड भी है सर, और हिंदी मीडियम में भी सीबीएसई, अगर कोई दोस्त हो तो बोल तो सर चल मेरे भाई, चल मेरे भाई, इलेवन ट्वेल्थ इसके अंदर भी है। और important boards like UP board, Bihar board और आपका एमपी बोर्ड, सर ये बोर्ड्स भी अवेलेबल है। और क्या चाहिए? बस आपका काम है कि रोज आना है, पढ़ना है, नोट्स बनाना है, बढ़िया चले आना।
सर नोट्स से याद आया, नोट्स नहीं बन पा रहे सर, नोट्स में दिक्कत आ रही है। मैंने कहा वो भी है, ये देखिए e notes, e books, sir description में लिंक अवेलेबल है, जाइए देखिए, खुश हो जाइए। सर एकमात्र चैनल जो 100% फ्री, 100% फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करता है सिर्फ और सिर्फ आप लोग के लिए, एकमात्र channel quality plus free education provide करता है। और सर बताइए और क्या करें, बस आपसे इतना अनुरोध है, रोज आके पढ़ना है बढ़िया तरीके से, और कोई दिक्कत हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर डाल दीजिएगा, ठीक है। तो आज का धमाकेदार वर्क डन पे सेशन होता है समाप्त। कल मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, गर्मा गर्म टॉपिक के साथ। गर्म वर्ड यूज कर रहा हूं क्योंकि कल हीट आने वाला है, तो बिल्कुल मिस नहीं करेंगे। सेम टीम सेम जगह, कहां पे आके मिलना है मुझसे, यहीं पर, कितने बजे, सेम टाइम, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय। और कल के लिए तैयार रहिएगा सर, कमर कस के रहिएगा, नया टॉपिक मिलने वाला है, मजा बिल्कुल आएगा। और अगर आज के टॉपिक में मजा आया तो एक बार थम्स अप और चमका जरूर लिखेंगे। चलिए okay, thank you so much.